Hello friends, welcome to my YouTube channel online learning website. दोस्तों, हम लोग बात करेंगे जीव विज्ञान के महत्वपूर्ण तथ्य के बारे में, जो कि एग्ज़ाम के प्रोस्पेक्टिव से बहुत इंपॉर्टेंट हो सकते हैं आरआरबी और अदर एग्जामिनेशन प्रोफेसर के लिए। दोस्तों, बात करते हैं जब जीव विज्ञान की, जिसको हम लोग बोलते हैं बायोलॉजी, तो यह विज्ञान की वह शाखा है जिसके अंतर्गत जीवधारियों का अध्ययन किया जाता है। बायोलॉजी, बायो का अर्थ है और जीवन लाइफ, और लोगोस का अर्थ होता है अध्ययन या स्टडी, अर्थात जीवन का अध्ययन ही बायोलॉजी कहलाता है। जीव विज्ञान शब्द का प्रथम प्रयोग सर्वप्रथम लेमार्क फ्रांस एवं टेरीवेंस जर्मनी नामक वैज्ञानिकों ने 1801 ईस्वी में किया था। जीव विज्ञान की शाखाओं की पहले बात करते हैं तो पहला आता है एपीकल्चर, जो कि मधुमक्खी पालन का अध्ययन के लिए किया जाता है। फिर सेरीकल्चर, रेशम कीट पालन के अध्ययन के लिए, पिसीकल्चर मत्स्य पालन के अध्ययन के लिए, माइकोलॉजी कवकों के अध्ययन के लिए, फाइकोलॉजी शैवालों के अध्ययन के लिए, एंथोलॉजी पुष्पों के अध्ययन के लिए, पोमोलॉजी फूलों के अध्ययन के लिए, ऑन्थोलॉजी पक्षियों के अध्ययन के लिए और इक्थोलॉजी मछलियों के अध्ययन के लिए, एम्टोलॉजी कीटों के अध्ययन के लिए, डेंड्रोलॉजी वृक्षों एवं झाड़ियों के अध्ययन के लिए, ऑफियोलॉजी सर्पों का अध्ययन के लिए, सोरोलॉजी छिपकलियों के अध्ययन के लिए, सिल्वीकल्चर काष्ठीय पेड़ों का संवर्धन, हॉर्टिकल्चर उद्यान विज्ञान और फ्लोरिकल्चर जो होता है फूलों की खेती के लिए की जाती है। तो जीव विज्ञान एक क्रमबद्ध विज्ञान ज्ञान के रूप में विकसित ग्रीक दार्शनिक अरस्तु के काल में हुआ था। उन्होंने सर्वप्रथम पौधों एवं जंतुओं के जीवन के विभिन्न पक्षों के विषय में अपने विचार प्रकट किए। इसलिए अरस्तु को जीव विज्ञान का जनक यानी फादर ऑफ बायोलॉजी कहते हैं। इन्हें जंतु विज्ञान के जनक फादर ऑफ जियोलॉजी भी कहते हैं। अब पहले हम लोग बात करेंगे जीवधारियों का वर्गीकरण किस तरह से किया गया। जब अरस्तु द्वारा समस्त जीवों को दो समूह में विभाजित किया गया था, एक होता है जंतु समूह और दूसरा होता है वनस्पति समूह। लीनियस ने अपनी पुस्तक सिस्टमेटा नेचुरल में संपूर्ण जीवधारियों को दो जगतों यानी किंगडम पादप जगत और प्लांट किंगडम व जंतु जगत एनिमल किंगडम में विभाजित किया। लीनियस के वर्गीकरण को जो प्रणाली शुरू की उसी से आधुनिक वर्गीकरण प्रणाली की नींव पड़ी। इसलिए उन्हें आधुनिक वर्गीकरण का पिता यानी फादर ऑफ मॉडर्न टैक्सोनॉमी भी कहते हैं। तो पहले बात करेंगे जीवधारियों के 5 जगत वर्गीकरण यानी 5 किंगडम क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिज्म। परंपरागत द्विजगत वर्गीकरण का स्थान अंततः हिटकर द्वारा सन 1969 ईस्वी में प्रस्तावित 5 जगत प्रणाली ने लिया। इसके अनुसार समस्त जीवों को निम्नलिखित 5 जगत में बांटा गया है या 5 किंगडम में बांटा गया है। पहला मोनेरा, दूसरा प्रोटिस्टा, तीसरा पादप, चौथा कवक और पांचवा जंतु।
तो पहले बात करते हैं मोनेरा की। तो इस जगत में सभी प्रोकैरियोटिक जीव अर्थात जीवाणु, साइनोबैक्टीरिया तथा आर्की बैक्टीरिया सम्मिलित किए जाते हैं। तंतुमय जीवाणु भी इसी जगत के भाग हैं। दूसरा बात करते हैं प्रोस्टिया। इस जगत में विविध प्रकार के एक कोशिकीय प्राय जलीय यूकैरियोटिक जीव सम्मिलित किए गए हैं। पादप एवं जंतु के बीच स्थित एग्लीना इसी जगत में है। यह दो प्रकार के जीवन पद्धति प्रदर्शित करती है। सूर्य के प्रकाश में स्वपोषित एवं प्रकाश के अभाव में इतर पोषित। इनके अंतर्गत साधारणतः प्रोटोजोआ आते हैं। पादप की बात करें, प्लांट, जब इसकी बात करते हैं तो इस जगत में प्रायः सभी रंगीन बहुकोशिकीय पादप, संश्लेषी पादप उत्पादक जीव सम्मिलित हैं। शैवाल, मांस, पुष्पीय तथा अपुष्पीय बीजीय पौधे इसी जगत के अंग हैं। कवक की बात करते हैं जिसको हम लोग होते हैं FUNGI। इस जगत में यूकैरियोटिक तथा परपोषित जीवधारी सम्मिलित किए जाते हैं, जिनमें अवशोषण द्वारा पोषण होता है। ये सभी इतर पोषी होते हैं। ये परजीवी अथवा मृतोपजीवी होते हैं। इसकी कोशिका भित्ति काइटिन नामक जटिल शर्करा की बनी होती है। जंतु एनिमल, ये जगत के सभी बहुकोशिकीय जंतु समभोजी या होलोजोरिक यूकैरियोटिक उपभोक्ता जीव सम्मिलित किए जाते हैं। इनको मेटोजोआ भी कहते हैं। हाइड्रा, जेलीफिश, कृमि, सितारा, मछली, सरीसृप, उभयचरी, पक्षी तथा स्तनधारी जीव इसी जगत के अंग हैं। वर्गीकरण का आधारभूत इकाई जगत है स्पीसी। बात करेंगे जीवों के नामकरण का दिनाम पद्धति। 1753 ईस्वी में कैरोलस लीनियस नामक वैज्ञानिक, जिन्हें वर्गीकरण का जन्मदाता या फादर ऑफ टैक्सोनॉमी कहा जाता है, ने जीवों के द्विनाम पद्धति को प्रचलित किया। इस पद्धति के अनुसार प्रत्येक जीवधारी के नाम लैटिन भाषा के दो शब्दों से मिलकर बनता है। पहला शब्द उसका जेनेटिक नेम तथा दूसरा शब्द उसकी स्पीसीज नाम कहलाता है। वंश और जाति नामों के बाद उस वर्गीकृत वैज्ञानिक का नाम लिखा जाता है जिसने सबसे पहले वंश उस जाति को खोजा और जिसने इस जाति को सबसे पहले वर्तमान नाम प्रदान किया। बात करते हैं जैसे मानव का वैज्ञानिक नाम होमो स्पेनिस है, वास्तव में होमो का वंश का नाम है और जिसकी एक जाति स्पेनिस है। लिन वास्तव में लिनिस शब्द एक संक्षिप्त रूप है, इसका अर्थ है सबसे पहले लिनिस इस जाति का होमो स्पेनिस के नाम से पुकारा गया। यानी मैन जो आएगा वो होमो स्पेनिस में आएगा। मेढक रेंगा टाइग्रीना, कैट फिलिस डोमेस्टिका, कुत्ता कैनिस फैमिलरीज, गाय बॉस इंडिविजस, मक्खी म्यूस्का डोमेस्टिका, आम मैनिफिंगरा इंडिका, धान ऑर्जे एस्टिवा, गेहूं ट्रेक्टो एक्टिजम, मटर पिज्म सैटिवम, चना यानी ग्राम, सीजर एर्डियम सरसों, आपका ब्रेशिया कैम प्रीस्टिया या मस्ट। दोस्तों अब हम लोग बात करते हैं कोशिका विज्ञान की, जीव द्रव जिसको बोलते हैं प्रोटोप्लाज्म। जीव द्रव का नामकरण पुरकिंजे के द्वारा सन 1839 ईस्वी में किया गया था। यह एक तरल, गाढ़ा, रंगहीन, पारभासी, लसलसा, वजनयुक्त पदार्थ है। जीव की सारी जैविक क्रियाएं इसी के द्वारा होती हैं, इसलिए जीव द्रव या प्रोटोप्लाज्म को जीवन का भौतिक आधार कहते हैं। जीव द्रव को दो भागों में बांटा गया, कोशिका द्रव साइटोप्लाज्म या कोशिका में केंद्रक एवं कोशिका झिल्ली के बीच रहता है, जबकि केंद्रीय द्रव की बात करते हैं जिसको हम लोग बोलते हैं न्यूक्लियोप्लाज्म या कोशिका में केंद्रक के अंदर रहता है। जीव द्रव का 99% भाग निम्न चार तत्वों से मिलकर बना होता है। ऑक्सीजन 76%, कार्बन 10.5%, हाइड्रोजन 10%, नाइट्रोजन 2.5%। और जीव द्रव का लगभग 80% भाग जल का होता है। जीव द्रव में अकार्बनिक एवं कार्बनिक यौगिकों का अनुपात होता है जो कि 81.19 का होता है। जब बात करते हैं कोशिका यानी सेल की, तो कोशिका जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक एवं संरचनात्मक इकाई है। एंटोन वॉन लीवेनहॉक ने पहली बार कोशिका को देखा व इसका वर्णन किया था। कोशिका के अध्ययन के विज्ञान को साइटोलॉजी कहा जाता है। कोशिका शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम अंग्रेजी वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने 1665 ईस्वी में किया। सबसे छोटी कोशिका जीवाणु माइकोप्लाज्मा गैलिसी एप्टिकमा है। सबसे लंबी कोशिका तंत्रिका तंत्र की कोशिका है। सबसे बड़ी कोशिका शुतुरमुर्ग के अंडे की कोशिका है। कोशिकाओं की औसत संगठन के बारे में बात करते हैं। अवयव और कुल कोशिकीय भार का प्रतिशत, जल 70 से 90%, प्रोटीन 10 से 15, कार्बोहाइड्रेट 3, लिपिड 2, न्यूक्लिक अम्ल 5 से 7 और आयन 1। कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन 1838 से 39 ईस्वी में मैथियस स्लाइडेन और थियोडोर स्वान ने किया। यद्यपि इनका सिद्धांत यह बताने में असफल रहा कि नई कोशिकाओं का निर्माण कैसे होता है। पहली बार रेडलिफ विर्चा 1855 में स्पष्ट किया कि कोशिका विभाजित होती है और नई कोशिकाओं का निर्माण पूर्व स्थित कोशिकाओं के विभाजन से होता है। अब हम लोग इसकी मुख्य बातों के बारे में बात करते हैं। तो सभी जीव कोशिका व कोशिका उत्पाद से बने होते हैं और सभी कोशिकाएं पूर्व स्थित कोशिकाओं से निर्मित होती हैं। कोशिका का निर्माण जिस क्रिया से होता है उसे केंद्रक या मुख्य अभिकर्ता या क्रिएटर कहते हैं। कोशिका दो प्रकार की होती है, एक होती है प्राइकोरियोटिक और एक यूरोकैरियोटिक। प्राइकोरियोटिक कोशिका की जब बात करते हैं तो इन कोशिकाओं में हिस्टोन प्रोटीन नहीं होता है, जिसके कारण क्रोमेटिन नहीं बन पाता या केवल डीएनए का सूत्र ही गुणसूत्र के रूप में पड़ा रहता है, अन्य कोई आवरण इस घेरे में नहीं रहता है। अतः केंद्रक के नाम से कोई विकसित कोशिकांग इसमें नहीं होता है।
जीवाणुओं एवं नील हरित शैवालों में ऐसी कोशिकाएं मिलती हैं। यूरोकैरियोटिक कोशिकाओं की बात करते हैं तो इन कोशिकाओं में दोहरी झिल्ली के आवरण केंद्रक आवरण से घिरा सुस्पष्ट केंद्रक पाया जाता है, जिसमें डीएनए व हिस्टोन प्रोटीन के संयुक्त होने से बनी क्रोमेटिन तथा इसके अलावा केंद्रक यानी न्यूक्लियस होती है। प्रोकैरियोटिक व यूरोकैरियोटिक कोशिकाओं के मुख्य अंतर की हम लोग बात करेंगे। अगर पहले बात करेंगे इसकी विशेषता यानी कोशिका भित्ति की, तो प्रोकैरियोटिक में प्रोटीन तथा कार्बोहाइड्रेट की बनी होती है, जबकि यूरोकैरियोटिक में सेलुलोज की बनी होती है। माइटोकॉन्ड्रिया अनुपस्थित होता है किसमें? प्रोकैरियोटिक में, जबकि उपस्थित होता है यूरोकैरियोटिक में। एंडोप्लाज्मिक अनुपस्थित होता है प्रोकैरियोटिक में, जबकि उपस्थित होता है यूरोकैरियोटिक में। और एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम की बात हो गया। राइबोसोम की बात करते हैं तो 70S प्रकार के होते हैं प्रोकैरियोटिक में और 80S प्रकार के होते हैं यूरोकैरियोटिक में। क्लॉजिकाई अनुपस्थित होते हैं प्रोकैरियोटिक में और उपस्थित होते हैं यूरोकैरियोटिक में। केंद्रक झिल्ली अनुपस्थित होते हैं प्रोकैरियोटिक में और उपस्थित होते हैं यूरोकैरियोटिक में। लाइसोसोम अनुपस्थित होते हैं इसमें प्रोकैरियोटिक में, उपस्थित होते हैं यूरोकैरियोटिक में। डीएनए एकल सूत्र में रूप में और पूर्ण विकसित एवं दोहरे सूत्र में। कसाभिका केवल एक तंतु होता है प्रोकैरियोटिक में, जबकि केवल 11 तंतु होते हैं यूरोकैरियोटिक में। केंद्रिका अनुपस्थित होती है, इसमें उपस्थित होती है यूरोकैरियोटिक में। और सेंट्रियोल अनुपस्थित होता है प्रोकैरियोटिक में, जबकि उपस्थित होता है आपका यूरोकैरियोटिक में। आगे हम लोग बात करते हैं श्वसन की बात करते हैं, तो जो प्लाज्मा झिल्ली द्वारा होता है, इसमें माइटोकॉन्ड्रिया द्वारा होता है। लिंग प्रजनन इसमें नहीं पाया जाता है, इसमें पाया जाता है। और प्रकाश संश्लेषण थाइलाकाइड में होता है, जबकि क्लोरोप्लास्ट में होता है। और कोशिका विभाजन आपका प्रोकैरियोटिक में अर्धसूत्री प्रकार का होता है, जबकि और यूरोकैरियोटिक में अर्धशास्त्रीय या सोमसूत्री प्रकार का होता है। अब हम लोग बात करेंगे कोशिका के भागों के बारे में, यानी मेन पार्ट ऑफ सेल। तो कोशिका भित्ति या केवल पादप कोशिका में पाया जाता है, या सेलुलोज का बना होता है और यह कोशिका को निश्चित आकृति एवं आकार बनाए रखने में सहायक होता है। जीवाणु की कोशिका भित्ति पेप्टिडोग्लाइकन का बना होता है। कोशिका झिल्ली की बात करते हैं, जैसे सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। कोशिका के सभी अवयव एवं पतली झिल्ली के द्वारा घिरे रहते हैं। इस झिल्ली को कोशिका झिल्ली कहते हैं। यह अर्धपारंग झिल्ली की होती है। इसका मुख्य कार्य कोशिका के अंदर जाने वाले एवं अंदर से बाहर आने वाले पदार्थों का निर्धारण करना है। कोशिका झिल्ली लिपिड की बनी होती है या लिपिड घटक फ्लास्कोग्लाइराइड के बने होते हैं। बाद में जैव रासायनिक अनुसंधानों से स्पष्ट हो गया है कि कोशिका झिल्ली में प्रोटीन व कार्बोहाइड्रेट पाया जाता है। नोट: कोशिका झिल्ली का उन्नत नमूना 1972 में सिंगर व नीलसन द्वारा प्रतिपादित किया गया, जिसे तरल कर्मीय नमूना के रूप में स्वीकार किया गया। इसके अनुसार लिपिड के अर्धतरलीय प्रगति के कारण दी सतह के भीतर प्रोटीन पार्श्विक गति करता है।
तीसरा बात करेंगे तारककाय यानी सेंट्रोसोम। इसकी खोज पिपुरी ने की थी और यह केवल जंतु कोशिकाओं में पाया जाता है। तारकाय या सेंट्रोसोम के अंदर एक कण, एक या दो कण जैसी रचना होती है जिसे सेंट्रोल कहते हैं। समसूत्री विभाजन का यह ध्रुव निर्माण होता है। अंतर्द्रव्यीय जालिका यूरोकाट्रिक कोशिका के द्रव्य में चपटे आपस में जुड़े थैली युक्त छोटी नलिकावत जालिका तंत्र बिखरा रहता है जिसे अंतर्द्रव्यीय जालिका कहते हैं। प्राय राइबोसोम अंतर्द्रव्यीय जालिका के बाहरी सतह में चिपके रहते हैं, जिसे अंतर्द्रव्यीय जालिका की सतह पर इसे राइबोसोम मिलते हैं, उसे खुदरी अंतर्द्रव्यीय जालिका कहते हैं। राइबोसोम की अनुपस्थिति में यह अंतर्द्रव्यीय जालिका चिकनी लगती है। दोस्तों वीडियो आपको अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करिएगा। साथ ही साथ टेलीग्राम चैनल भी में ज्वाइन कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर लिंक है और वहाँ से बुक्स आप परचेज कर सकते हैं। Thanks for watching and sharing.